नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 11 मई 2021 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी मंगल देव को नमन कर मंगल की कामना करते हुए चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज मंगलवार है, वैशाख मास कृष्ण पक्ष की आज अमावस्या तिथि है, भरणी नक्षत्र है, रात्रि ग्यारह बजकर के इकतीस मिनट तक, और इसके पश्चात कृत्तिका नक्षत्र है। सौभाग्य योग चतुष्पाद करण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज मेष राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के अट्ठाईस मिनट से दोपहर बारह बजकर के इक्कीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल दोपहर तीन बजे से शाम साढ़े चार बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। केतु, जन्म कुंडली में केतु अच्छी स्थिति में हो तो कहना ही नहीं, और जन्म कुंडली में जब केतु पीड़ित हो तो कहना ही नहीं। परेशानियां तो जैसे पीछा ही नहीं छोड़ती। दिव्य महाप्रयोग में खराब केतु के लक्षण और उससे संबंधित कुछ विशेष प्रभावी दिव्य प्रयोग आपको बताने वाला हूं। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। चंद्रमा और सूर्य युति बनाकर मेष राशि में संचरण कर रहे हैं। शुक्र, राहु और बुध ये तीन ग्रह युति बनाकर वृषभ राशि में, मंगल मिथुन राशि में, केतु वृश्चिक राशि में, शनिदेव मकर में और देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं। तो गोचर कुंडली की स्थिति को देखा जाए तो आज चंद्रमा भरणी नक्षत्र में है, जो शुक्र का नक्षत्र है, और सूर्य के साथ अमावस्या के चंद्रमा है पूर्णतः कमजोर, पापग्रह बने हुए। किस प्रकार से आपको ये प्रभावित करने वाले हैं? निसंदेह अमावस्या के चंद्रमा मानसिक अशांति का प्रबल कारण बनते हैं। जिन लोगों का जन्म अमावस्या के आसपास हो उनके लिए विशेष रूप से मानसिक अशांति और परेशानी की स्थिति उत्पन्न कर देते हैं ये चंद्रमा।
बाकी की ग्रह स्थितियाँ आपको किस प्रकार से प्रभावित करने वाली हैं, इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। केतु आकस्मिकताओं का कारक ग्रह है ये केतु। केतु के बारे में चर्चा प्रारंभ करें उससे पूर्व आपको बता दूं प्रिय दर्शकों, मंगलवार के दिन रात्रि आठ बजकर के दस मिनट पर मैं लाइव रहता हूं आपकी जन्म कुंडली का अध्ययन करने के लिए। प्रिय दर्शकों, ये कार्यक्रम पूरी तरह से निःशुल्क होता है, जो कि ज्योतिष प्रेमियों के लिए, जो ज्योतिष से मदद चाहते हैं उनके लिए होता है। अगर आप भी चाहते हैं कि कोई भी अपनी परेशानी, कोई एक ऐसा प्रश्न जिसको लेकर के आप बेहद परेशान हैं, बहुत शीघ्र ही उसका निदान चाहिए, तो कल रात्रि आठ बजकर के दस मिनट पर, वैसे याद रखिएगा मंगलवार के दिन रात्रि आठ बजकर के दस मिनट पर मैं इसी चैनल पर अपने लाइव रहता हूं, तो आ जाइएगा, आपकी जन्म कुंडली का मैं वहीं पर अध्ययन करूंगा। एक और चर्चा बता दूं, आज रात्रि आठ बजे ज्योतिषीय कार्यक्रम में मैं साढ़े साती से संबंधित कुछ विशेष तथ्य, साढ़े साती की कौन सी ढैया आपके लिए बेहद शुभ और कौन सी ढैया आपके लिए शुभ होती है। साढ़े साती में टोटल तीन ढैया हो जाता है, ढाई साल, ढाई साल, ढाई साल। तो कौन सी ढैया आपके लिए शुभ है और कौन सी ढैया सामान्य और कौन सी ढैया बेहद अशुभ, इसकी चर्चा लेकर के उपस्थित होऊंगा। तो देखना ना भूलिएगा, ठीक रात्रि आठ बजे। अगर जन्म कुंडली में केतु बली हो तो कहना ही नहीं, जातक को समाज में मान सम्मान पद प्रतिष्ठा सब कुछ मिलता है। यूं समझ लीजिए कि जातक का झंडा सदैव ऊंचा बना रहता है, नाक उसकी ऊंची बनी रहती है। और जन्म कुंडली में अगर केतु खराब अवस्था में हो तो सबसे बड़ी जो समस्या खड़ी होती है वो एक अनहोनी की आशंका। हमेशा जातक, ये चंद्रमा से भी होता है, जरा गौर करिएगा, ये परेशानी चंद्रमा से भी उत्पन्न होता है कि चंद्रमा अगर पीड़ित हो तो जातक के मन में अनहोनी की आशंका बनी रहती है, लेकिन केतु से भी ये होता है भ्रम।
ऐसा हो गया तो क्या होगा, वैसा हो, मैंने ऐसी ऐसी कल्पनाएं जातक करता है जिसका कोई और छोर नहीं, कोई औचित्य नहीं, फिर भी वो करता है केतु के कारण। ये खराब केतु का पहला लक्षण। तो वही नींद, प्रायः बच्चों को आपने नींद में चौंक कर उठ जाते हुए देखा होगा, बड़े लोगों के साथ भी ऐसा होता है। बहुत अगर ज्यादा हो रहा है, आमतौर पर हर किसी के साथ कभी ना कभी ऐसा होता है नींद में चौंक कर उठ जाना, लेकिन बहुत ज्यादा ऐसा हो रहा है, नींद अच्छी नींद नहीं आ रही है, खराब केतु का यह लक्षण है। चर्म रोग बुध से संबंधित है, लेकिन यह भी केतु के कारण होता है। अगर चर्म रोग बहुत ज्यादा हो रहा है और ठीक नहीं हो रहा तो यह केतु के कारण हो सकता है। नसों में, जोड़ों में, विशेषकर नसों से संबंधित जो भी परेशानी है ये पूरी तरह से केतु से संबंधित है। यूरिन से संबंधित परेशानी बनी हुई है, केतु से संबंधित। बाल झड़ने में पूर्णतः केतु का हाथ नहीं, लेकिन बाल झड़ने की अगर शिकायत हो रही है तो यह भी खराब केतु के कारण हो सकता है। अच्छा कर रहे हैं आप, बहुत अच्छा, मेहनत में आप अपनी कोई कमी नहीं रखते, परंतु जो आपको पद प्रतिष्ठा यश मिलना चाहिए, जो समाज में आपको यश मिलना चाहिए, जिसके आप असली हकदार हैं, वो आपको प्राप्त नहीं हो रहा, तो ये खराब केतु के लक्षण है। प्रिय दर्शकों, खराब केतु को ठीक करने का मैंने कई बार कई तरह के उपाय बताए हैं। ऐसा नहीं है कि मैं ये पहली बार उपाय लेकर के आ रहा हूं, लेकिन असल में ये ऐसा जरूर है कि जब जब मौका मिले आपको उपाय बताया जाए और इन ग्रहों के दुष्प्रभाव से आपको बचाया जाए। गणेश जी की आराधना, और उसमें भी एक मंत्र है, गणेश जी का बीज मंत्र गम, गम बीज। आप इस बीज मंत्र को जपिए, और कैसे जपिए तो लाल चंदन की माला पर 41 दिनों तक गम बीज को लाल चंदन की माला पर जपने के बाद उसी लाल चंदन के माला को अगर धारण कर लिया जाए, ज्यादा से ज्यादा 7 दिन, 41 दिन आप गम बीज को चंदन की माला पर, लाल चंदन की माला पर जपिए। कितना जपिए प्रश्न खड़ा होता है। आपकी मनसा, आप 3 माला जप लीजिए, आप 11 माला जप लीजिए, समय आपके पास कितना है उसको देख लीजिए। 11 माला जपने में भी मामूली कितना समय लगेगा, 6 मिनट। नहीं, आप 3 माला जप लीजिए और 41 दिन तक कंटिन्यू करना है। इसके बाद उस माला को धारण कर लीजिए। लंबे समय तक धारण कर सकते हैं, फायदा मिलेगा। नहीं करना चाहते कम से कम 7 दिन करिए, और 7 दिन के पश्चात उस माला को कहीं भी किसी वृक्ष की जड़ में डाल दीजिए, जाकर के नदी में प्रवाहित कर दीजिए। केतु जन्य पीड़ा से आपको शीघ्र ही मुक्ति मिल जाएगी। जितनी भी समस्याएं मैंने, मैंने गिनाई है, आकस्मिकता जितनी भी जीवन काल में होती है, चाहे वो आकस्मिक दुर्घटना हो, आकस्मिक पतन हो, सब केतु के कारण होता है। तो ये उपाय अवश्य करिए। केतु खराब तो जीवन में विकास बाधित हो जाता है। चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर संचरण कर रहे हैं, परंतु शुक्र के नक्षत्र में ये चंद्रमा संचरण कर रहे हैं। अमावस्या के चंद्रमा पापग्रह बनकर के आज कार्यस्थल पर आपको बेहद सतर्क और सावधान रहना पड़ेगा। सबसे ज्यादा सतर्कता तो इस बात की है कि घर की समस्या को लेकर, यानी घर से टेंशन लेकर के, और अगर आप कार्यस्थल पर जा रहे हैं तो मैं पहले ही सावधान कर दूं, आज कार्यस्थल पर वाद विवाद की संभावना सबसे ज्यादा बनी हुई है। और अगर जो कि आपका मूल स्वभाव है क्रोध करना, आपने भी इसमें घर के क्रोध को लेकर के किसी के ऊपर क्रोध कर लिया, विशेष करके किसी ऊंचाधिकारी इत्यादि पर क्रोध कर लिया, या आपने कुछ ऐसा बोल दिया, आपने जवाब दे दिया, तो आज आपकी नौकरी खतरे में आ जाएगी। तो बहुत सतर्क और सावधान रहेगा। मानसिक अशांति और परेशानी होने वाली नहीं है, बढ़ने वाली है। सोचे हुए कार्य को पूर्ण होने में बाधा उत्पन्न होगी, हर कार्य देर से होगा और नौकरी के लिए प्रयासरत हैं तो सफलता आज हाथ लगती दिखाई नहीं पड़ रही है। व्यापारियों को व्यापार में आज बेहद सतर्क और सावधान होकर के काम करना पड़ेगा, तभी जाकर के लाभ होगा। और किसी भी प्रकार के जोखिम से आज आपको बचना है, नहीं तो मुश्किल में पड़ेंगे। धन को लेकर के मुश्किल में पड़ जाएंगे, धन का नुकसान होगा। निवेश इत्यादि करते हैं तो बिल्कुल मत करिए। क्रोध करना, अहंकार करना और किसी को नीचा दिखाना आज आपको नहीं ऐसा करना है। ऐसा करने से आपको नुकसान होगा। जीवन साथी का विशेष रूप से सम्मान करिए, उनसे मतभेद मत रखिए। जैसा मैंने कहा, परेशानी घर से शुरू होगी और दिन पूरा बाहर का खराब होगा। तो घर से अच्छा माहौल बना करके जाइए तो अच्छा सब कुछ रहेगा। अपने सोच को जरा मजबूत बनाइए, गलत फहमी से बचिए, शक मत करिए। मेष राशि के प्रेमियों के लिए दिन सामान्य और विद्यार्थियों के लिए मेहनत भरा है दिन। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो सेहत सामान्य रहने वाली है, परंतु अगर आपको कफ जन्य रोग है तो बेहद सतर्क और सावधान रहिएगा। आज हो सके तो एक बार आप अमावस्या है छाया दान कर दीजिएगा। तेल में अपना चेहरा देख करके दान कर देना या पीपल वृक्ष के नीचे ले जाकर के रख देना। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। वृषभ की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके व्यय भाव में शुक्र के ही नक्षत्र में है चंद्रमा, सो बहुत अधिक मद्यपान, धूम्रपान या किसी भी प्रकार के नशे से आप जुड़े हुए हैं, विशेषकर मद्यपान इत्यादि से, तो किसी मुश्किल में पड़ेंगे। आज विशेष करके नशा करके वाहन मत चलाइएगा, नहीं तो दुर्घटना की प्रबल संभावना है। किसी भी कार्य को करने के लिए आज धैर्य की आवश्यकता सबसे ज्यादा है। समस्याएं तो आपके साथ भी बनी रहेंगी, लेकिन हर समस्या आसानी से सुलझ जाएगी। कार्यस्थल पर किसी को नीचा दिखाने की कोशिश मत करिएगा।
कार्यस्थल पर आज स्थिति ऐसी भी उत्पन्न होगी जहां आपको जवाब देना पड़े, हो सकता है किसी और की गलती की भरपाई आपको करनी पड़ जाए, लेकिन यह समय जैसे कट रहा है कट जाने दीजिए। न तो किसी से शिकायत करनी है, न किसी से उलझना है। धन से जुड़ा कोई मसला है जिसमें आप बहुत परेशान चल रहे हैं, घबराइए मत, स्थिति सामान्य हो जाएगी, परेशान होने की आवश्यकता नहीं। जितनी भी परेशानियां हैं वो तात्कालिक हैं, धीरे धीरे करके हर समस्या से, हर परेशानी से आप मुक्ति पाएंगे। व्यापारी हैं तो व्यापार में थोड़ा बहुत साहस दिखा सकते हैं, थोड़ा जोखिम ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। हालांकि मैं फिर भी निवेश करने से आपको मना कर रहा हूं। किसी को धन उधार नहीं देना और कहीं पैसा फंसा हुआ है तो उसे प्राप्त करने के लिए आज विशेष रूप से जतन करिए। वृषभ राशि के विद्यार्थियों को अति सावधान होना पड़ेगा, क्योंकि ओवर कॉन्फिडेंस में आकर के आज आपकी पढ़ाई खराब होने वाली है और कोई परीक्षा इत्यादि देने वाले हैं तो उसमें भी आपको नुकसान होगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो वाहन इत्यादि से बेहद सावधान होकर के रखिए, विशेष करके मद्यपान इत्यादि करके वाहन न चलाइए। आज भोलेनाथ को बिल्वपत्र जाकर अर्पित करिए कम से कम ग्यारह। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए आज हरा है। मिथुन की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके लाभ भाव में और ये चंद्रमा शुक्र के नक्षत्र में है, सो दिन को बहुत बढ़िया बनाए हुए हैं। आज का दिन हर प्रकार से मिथुन राशि के जातकों के लिए फायदा देने वाला है। विशेषकर धन के के संबंध में कोई चिंता है तो वो चिंता दूर होगी। कहीं पैसा फंसा हुआ है, कोई कार्य रुका हुआ है तो वो कार्य बनने वाला है। नौकरी पेशा है तो कार्यस्थल पर आज आपके लिए सब कुछ बहुत बढ़िया रहेगा, सब कुछ बेहद आसान रहेगा, सब कुछ मनोनुकूल रहने वाला है। और किसी परिस्थिति से आप जूझ रहे थे, ऐसी परिस्थिति से जिससे जूझते हुए आप बेहद परेशान हैं, तो समझ लीजिए कि आपको उस परेशानी से मुक्ति मिलेगी। अपनी सफलता पर आपको गर्व होगा। दिन हर प्रकार से बढ़िया है। व्यापारियों के लिए भी देखा जाए तो दिन बहुत अच्छा फल देने वाला है। आर्थिक पक्ष पूरी तरह से मजबूत दिखाई पड़ रहा है, मनोबल आपका बढ़ा रहेगा। बस एक बात का ख्याल रखिए, किसी अजनबी का भरोसा मत करिएगा और अजनबी का भरोसा करके कहीं पैसा मत लगाइएगा। अचल संपत्ति कहीं दिखाई पड़ी हुई है, खरीद बिक्री करना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं, बिल्कुल लीजिए, परंतु यहां पर भी धोखा होगा अगर दूसरे पर भरोसा करें। अतः पूरी जांच परख खुद करनी है तो ही दिन अच्छा रहेगा। मिथुन राशि के जातकों के दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो बढ़िया रहने वाला है और प्रेमियों की बात करूं तो भी बढ़िया रहने वाला है दिन, और विद्यार्थियों को भी मेहनत और उस मेहनत से सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कोई विशेष परेशानी नहीं है, मामूली मानसिक तनाव आज आपको हो सकता है। गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ या श्रवण करिए, इससे विशेष फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है और निवेश आप कर सकते हैं। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से दसम भाव में संचरण कर रहे हैं, परंतु शुक्र के नक्षत्र में अमावस्या के ये चंद्रमा आपको मानसिक रूप से आज थोड़े परेशान करने वाले हैं। आलस्य की भावना ज्यादा बनी रहेगी। करियर के संबंध में आज चिंता भी बनी रहने वाली है। सरकारी नौकरी से जुड़े हुए हैं तो कार्यस्थल पर बेहद सतर्क और सावधान रहना पड़ेगा, क्योंकि कार्यस्थल पर उच्चाधिकारियों के कोप के भाजन बनने की संभावना है। कार्यस्थल पर उचित सहयोग न मिल पाने से आपके हर कार्य में बाधा और देरी होगी। तो वहीं व्यापारी हैं तो सोच समझ करके निर्णय लेना ही आपके लिए फायदेमंद होगा। किसी भी प्रकार का निवेश आपके लिए फायदेमंद नहीं है और किसी भी प्रकार के व्यापारिक प्रतिस्पर्धा में पड़ना भी आपको नुकसान देने वाला है। कोई बड़ा निर्णय जो कि बेहद जरूरी है लेना तो किसी जानकार की राय लेकर के ही करिए, और निवेश करना अगर बेहद जरूरी है तो थोड़ा-थोड़ा ही करके निवेश करिए, वैसे निवेश ना करना ज्यादा अच्छा है। दिल की बात आज हर किसी से कहना उचित नहीं है आपके लिए, इससे नुकसान होगा और जीवन साथी से थोड़ी अनबन हो सकती है कर्क राशि के जातकों को। वाणी पर अपने संयम रखिए। और वही बात अगर विद्यार्थियों की करें तो कर्क राशि के विद्यार्थियों को मेहनत के अनुकूल सफलता मिलने वाली है। खान पान का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। भोजन में आज मसालेदार चीजों का उपयोग न करिए। आज देवी सूक्त का पाठ आपके लिए लाभप्रद रहेगा। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज सिंदूरी है। निवेश आप ना करें या करते हैं तो थोड़ा थोड़ा करके जानकार की राय से। सिंह की अगर हम बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से भाग्यभाव में और भाग्यभावस्थ चंद्रमा शुक्र के नक्षत्र में आज पिता की सेहत को लेकर के चिंता बनी रहेगी, या हो सकता है पिता से किसी बात को लेकर के मतभेद हो। वैसे तो भाग्य आपके साथ है, हर प्रयास में आपको सफलता मिलेगी, परंतु कार्यस्थल पर आज क्षमता से अधिक आपको काम करना पड़ सकता है। हो सकता है किसी और का कार्य भी आप ही के जिम्मे चला जाए। हालांकि पद मान सम्मान में वृद्धि दिखाई पड़ रही है। किसी भी आपके जो साथ के लोग हैं, जो आपके सहयोगी हैं या जो आपके नीचे हैं, उनका आप अपमान न करिएगा, नहीं तो मुश्किल में पड़ेंगे। सिंह राशि के वो जातक जो नौकरी के लिए प्रयत्नशील हैं, उन्हें नौकरी का ऑफर जल्द मिलने वाला है। आपका कार्यक्षेत्र हो या व्यवसायिक क्षेत्र, किसी भी प्रकार, प्रकार का परिवर्तन शुभ नहीं है, सो परिवर्तन मत करिए और कोई भी बड़ा निर्णय बड़ों की सलाह के बिना बिल्कुल मत लीजिए। सिंह राशि के प्रेमियों के लिए दिन ठीक है, प्रेमी के ऊपर कोई खर्च हो सकता है, अधिक खर्च हो सकता है। और सिंह राशि के विद्यार्थियों को उतनी सफलता नहीं मिल पाएगी जैसी कि उम्मीद थी। कड़ी मेहनत के बाद भी सफलता थोड़ी कम ही रहने वाली है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो रक्तजन्य विकार, रक्त से संबंधित परेशानियां, आज पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ आपके लिए लाभप्रद रहेगा। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है।
निवेश आप कर तो सकते हैं, लेकिन बेहद सतर्क और सावधान होकर के। कन्या की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से अष्टम में सूर्य के साथ, वैसे तो ये भी मानसिक अशांति की स्थिति उत्पन्न करेंगे, लेकिन आकस्मिक धन लाभ कराने वाले हैं। जरूरी है आप सकारात्मक सोचें, हर कार्य में धैर्य रखें, जल्दबाजी में सफलता नहीं विफलता का मुंह देखना पड़ेगा। परिस्थितियां आपके पक्ष में हैं, आपको बेहद सावधान रहना चाहिए। कार्यस्थल पर जो भी ऑफर मिल रहा है उसे हाथों हाथ स्वीकार करने की जगह पहले उस पर विचार करिए और फिर कदम आगे बढ़ाइए। धैर्य के साथ किया हुआ कार्य आपको विशेष लाभ देगा। किसी भी प्रकार की जोखिम की आवश्यकता ही नहीं, जो कार्य आसानी से हो सकता है वही करिए। व्यापारियों के लिए भी दिन ठीक है, कोई भी जोखिम भरा निवेश आज भूल करके भी मत करिए। तो वहीं किसी को उधार देना है तो आज मत दीजिए। अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखिए, यात्रा करने से बचिए और कफ जन्य रोगों से आप पीड़ित रहे हैं तो विशेष रूप से सावधान रहिए। प्यार का इजहार करने के लिए आज का दिन शुभ नहीं है, सो मत करिए। और विद्यार्थियों को एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी सफलता के लिए, तब जाकर के सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो पुराने रोग समाप्त तो होंगे, लेकिन कफ जन्य रोगों से आज चिंता है। महामृत्युंजय मंत्र का आज इक्कीस बार जप करिए। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। आकस्मिक धनलाभ की स्थिति है, सो निवेश सतर्क होकर के कर सकते हैं। तुला के लिए बढ़िया रहने वाला है दिन, भाग्यशाली है दिन, सकारात्मक है दिन। व्यापारियों के लिए बहुत बढ़िया है दिन। नौकरी पेशा है तो आज आपके फैसले पूरी तरह से सही होने वाले हैं, उसका आपको लाभ मिलेगा। व्यापार पूरी तरह से फायदा देने वाला है। सरकारी नौकरी से जुड़े हुए हैं तो दिन बहुत बढ़िया है। भविष्य को लेकर के योजना बनाने के लिए दिन बहुत बढ़िया और कोई महत्वपूर्ण कदम उठाने के लिए आज का दिन बेहद खास है। कार्यस्थल पर अगर आप नौकरी से जुड़े हुए हैं तो विशेष करके सरकारी नौकरी से जुड़े हुए हैं तो विचार, आपके विचारों को अधिकारी बेहद गंभीरता से लेंगे, महत्व देंगे। तो वहीं आपका कोई ऐसा कार्य जो बहुत दिनों से रुका हुआ था वो कार्य बनने वाला है, या हो सकता है कोई ऐसा कार्य आप करें जिससे आगे चलकर के आपको अच्छा खासा फायदा हो। व्यवसाय को बढ़ाने के लिए अगर निर्णय लेने वाले हैं, कोई बड़ा निर्णय लेने वाले हैं तो ले सकते हैं। मिला जुला करके देखा जाए तो तुला राशि के जातकों के लिए दिन हर प्रकार से बढ़िया रहने वाला है। आर्थिक स्थिति मजबूत। विपरीत के प्रति आज अभद्र भाषा का प्रयोग भूल कर भी मत करिए। लव लाइफ अच्छी रहने वाली है। तो वहीं प्रेमी के साथ कहीं घूमने जाना, प्रेमी के साथ समय बिताना अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों को अधिक मेहनत, लेकिन हर तरह के अध्ययन के लिए दिन बढ़िया है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य भी आज आपका बढ़िया रहने वाला है। मानसिक अशांति से जूझ रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि अशांति से आपको मुक्ति मिलेगी। आज किसी जरूरतमंद को धन का दान जितना आपसे हो सके कर दीजिएगा, फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है।
निवेश भी आप कर सकते हैं, फायदा रहने वाला है। बात वृश्चिक राशि की कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके षष्ठ भाव में संचरण कर रहे हैं। शुक्र के नक्षत्र में संचरण कर रहे चंद्रमा आपकी समस्या को दूर कराएंगे, परंतु उसके लिए आपको दृढ़ संकल्पित होना पड़ेगा। पूर्व से चली आ रही कोई परेशानी, कोई विवाद, उसका आपको हल नजर आने वाला है। सफलता का कोई भी अवसर, कोई भी मौका मिले उसे गंवाइए मत। कार्यस्थल पर विवाद से बचिए, वाणी पर अपने नियंत्रण रखिए और किसी भी प्रकार के विवाद से आपको दूर ही रहना है, इसी में आपकी समझदारी है। बात अगर वृश्चिक राशि के व्यापारियों की करें तो दिन सामान्यतः ठीक है। निर्णय सोच समझ करके लीजिए, आपको लाभ मिलेगा। जो भी करिए कानून के दायरे में रह करके करिए। वृश्चिक राशि के जातकों के दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो बहुत बढ़िया रहने वाला है दिन। और प्रेमियों की बात करूं तो यहां भी सब कुछ ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है, प्रेमी से सहयोग। और विद्यार्थियों की बात करूं तो कोई परीक्षा इत्यादि आपने दे रखी थी, कोई प्रतियोगी परीक्षा, वहां आपको सफलता मिलने वाली है। स्वास्थ्य में कोई विशेष परेशानी तो नहीं है, लेकिन मामूली थकान की स्थिति दिखाई पड़ रही है। आज सफेद चंदन का दान मंदिर में जाकर के करिएगा। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए जामुनी है। निवेश आप ना करें। धनु की बात कर ली जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके पंचम भाव में संचरण कर रहे हैं। ये चंद्रमा सूर्य के साथ युति बनाकर अमावस्या के दोष से ग्रसित शुक्र के नक्षत्र में पूरे दिन आपको अस्त व्यस्त रखेंगे। इस अस्त व्यस्तता का कोई बड़ा लाभ मिले मैं ऐसा नहीं देख रहा हूं। योजनाबद्ध ढंग से अगर काम करते हैं तो निसंदेह दिन को सामान्य बना लेंगे। कार्यस्थल पर सामान्य रहने वाला है दिन। किसी का अपमान न करें, किसी के प्रति अभद्र भाषा का प्रयोग और किसी को नीचा दिखाने की कोशिश न करिए। जरूरत पड़ने पर सबका सहयोग करिए। कार्यस्थल पर अधिकारियों से आज विशेष रूप से सावधान रहिए और किसी भी प्रकार के विवाद का हिस्सा मत बनिए। धनुराशि के व्यापारियों की बात करूं तो निवेश फायदेमंद नहीं रहने वाला है, सुनिवेश न करिए और भावनाओं में बहकर के किसी से वादा तो बिल्कुल ही मत करिए। प्रेमियों के लिए दिन सामान्यतया बहुत अच्छा नहीं है, वाद विवाद की संभावना है। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो बिल्कुल मत करिए। और धनु राशि के विद्यार्थियों की बात करूं तो कुछ नया करने की कोशिश ठीक नहीं है। जो पढ़ाई जैसी चल रही है उसी में मेहनत करते रहिए, सफलता वही है। अलग करने के चक्कर में मुश्किल में पड़ेंगे। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो नींद की कमी आपको आज महसूस होने वाली है और ब्लड प्रेशर के मरीज हैं तो आज विशेष रूप से सावधान रहिएगा। गजेंद्र मोक्ष का पाठ आपके लिए फायदेमंद होगा। लकी अंक आपके लिए आठ, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। निवेश ना करें। मकर की बात कर ली जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके चतुर्थ भाव में, घर में कलह का वातावरण, परंतु कार्यस्थल पर दिन जबरदस्त। अपनों का साथ मिलना जो चाहिए वो तो नहीं मिलेगा, लेकिन कार्यस्थल पर जो आपके अपने लोग हैं, जो साथ के लोग हैं, उनका साथ, उनका प्यार, उनका पूरा सहयोग मिलेगा। वो आपको आत्मविश्वास देंगे जिससे आप आगे बढ़ सकें। भाग्य भी आज आपके साथ है। इसका मतलब कमी कहाँ है? घर में कलह का वातावरण होने वाला है। अगर इसको आप ठीक कर लें तो दिन बहुत बढ़िया। नौकरी पेशा लोगों के लिए अगर हम बात करें तो दिन मैंने जैसा कहा बढ़िया ही है। कार्यक्षेत्र में अधिकारियों का भी आपको पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। तो वहीं मकर राशि के व्यापारियों की भी अगर हम बात करते हैं तो दिन बढ़िया रहने वाला है। हालांकि शेयर मार्केट में निवेश बहुत धैर्य के साथ और बुद्धिमत्ता के साथ सोच समझ करके करिए तो फायदा मिलेगा, नहीं नुकसान होगा। और विशेषकर परिवार के सदस्यों की बात काटना, माता पिता की बात काटना, उनसे भी बात करना, उनका अपमान करना आपके लिए नुकसानदेह होगा। जीवन साथी के साथ भी आज दुर्व्यवहार मत करिएगा। मकर राशि के प्रेमियों के लिए दिन बढ़िया है। पुराने दिनों की याद ताजा होगी। प्रेम संबंध में सब कुछ बढ़िया रहने वाला है। प्यार का इजहार कर सकते हैं और विद्यार्थियों के लिए भी दिन ठीक है। कोई इंटरव्यू है, कोई परीक्षा फॉर्म इत्यादि भरना है, भर सकते हैं। तो वहीं स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो पुराने रोगों से आपको मुक्ति मिलेगी। स्वास्थ्य में भी दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। आज शहद की एक शीशी ले लीजिए और उसे ले जाकर के किसी भी भैरव जी के मंदिर में, अगर आसपास कहीं भैरव जी का मंदिर आपको दिखाई पड़े तो शहद की शीशी वहां दान करिए। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश सतर्क होकर के करिए। कुंभ की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके तृतीय भाव में संचरण कर रहे हैं। अब देखा जाए तो सूर्य के साथ ये चंद्रमा अमावस्या के दोष से, लेकिन आत्मविश्वास आपको देंगे क्योंकि सूर्य वहां पर उच्च राशि में कुछ नया और बड़ा करने का मन करेगा और आत्मविश्वास अपने चरम पर। जरूरत पड़ने पर छोटे भाई बहनों से सहयोग, छोटे भाई बहनों से संबंधित खुशखबरी, तो वहीं नौकरी में प्रमोशन से संबंधित कोई सूचना, हर प्रकार से दिन आपके लिए बढ़िया है। सूचनाएं भी आपको ऐसी ही प्राप्त होंगी जो आपके आत्मबल को और बढ़ा दे। धन से संबंधित कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। किसी अपने से, शुभ चिंतक से कोई ऐसा उपहार आपको प्राप्त होने वाला है जो आपको अति आनंदित करे। तो मिला जुला करके कुंभ राशि के जातकों के लिए हर प्रकार से दिन बढ़िया है। व्यापार के लिए बहुत बढ़िया है, नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बढ़िया है, किसी भी प्रकार के रिश्तेदारी के लिए दिन बहुत बढ़िया है, धन प्राप्ति के लिए बहुत बढ़िया है। लेकिन लेन देन देना, इससे आपको बच के रहना है। एक और सावधानी, ओवर कॉन्फिडेंस में आकर के कुछ मत करिएगा, नहीं नुकसान होगा। जीवन साथी की राय लीजिए और अगर आपका जीवन साथी वर्किंग है तो उनको फायदा मिलने वाला है। कुंभ राशि के प्रेमियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है, सफलता प्रदायक है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कहीं कोई दिक्कत नहीं। विद्यार्थियों के लिए भी अति आनंदित करने वाला है दिन, मन पढ़ाई में लगेगा। तो मिला जुला करके हर प्रकार से दिन बढ़िया, कहीं कोई दिक्कत, कहीं कोई समस्या नहीं है। सूखा अन्न जरूरतमंद को दीजिए। लकी अंक आपके लिए आज सात, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश भी आप कर सकते हैं। और मीन की बात कर ली जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके द्वितीय भाव में संचरण कर रहे हैं शुक्र के नक्षत्र में। सबसे पहले तो किसी भी प्रकार की बुरी लत है, गलत खान पान का, उससे दूर रहिए। अपनी बातों से आप किसी को भी सहमत कर लेंगे, लेकिन जिद मत करिए।
दोस्तों का, आपके शुभचिंतकों का अपमान मत करिए, इन्हीं के सहयोग से आपको सफलता मिलेगी। नौकरी पेशा है तो कार्यस्थल पर आज व्यस्तता थोड़ी ज्यादा रहेगी। यूं समझ लीजिए पूरा दिन चुनौतीपूर्ण है, चुनौतियों का सामना आपको करना ही पड़ेगा, परंतु आप सक्षम हैं हर परिस्थिति से निपटने में। वाणी में कड़वाहट ना आए, किसी का अपमान मत करिए। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो सामान्य है दिन। जो भी योजना आपके दिमाग में है उसका लाभ आपको मिलेगा, बस काम करने से पीछे मत हटिए। और किसी का अपमान, जैसा मैंने कहा, बिल्कुल मत करिएगा, सारा नुकसान इसी से होगा। आज प्रेमी से आपको पूरी तरह से सहयोग मिलने वाला है। मीन राशि के प्रेमियों के लिए दिन बढ़िया है, संबंध में मधुरता आएगी। और लॉ फील्ड के विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया है समय, श्रेष्ठ है समय, इस समय का लाभ उठाइए। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपके देखें तो गले में दर्द की शिकायत, गले से संबंधित परेशानी दिखाई पड़ रही है, सावधान रहिए और खान पान का विशेष रूप से ख्याल रखिए। और आज घी का दिया मां भगवती जगदम्बा के सम्मुख जलाइए, इससे फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश आप कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।